साथियों, जो भी नए राजनेता हैं, जो अभी युवा हैं, राजनीति में आना चाहते हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया खुशखबरी है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी के लिए उनके लिए आने वाली है। 2026 में सांसद और विधायकों की संख्या 50 प्रतिशत का इजाफा होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 50 परसेंट सीटें बढ़ने वाली हैं। हर विधानसभा में अगर मान लीजिए आपके यहाँ 100 विधानसभा की सीटें हैं, एमएलए की सीटें हैं, वो डेढ़ सौ होने वाली हैं। अगर लोकसभा की बात करें तो 543 सीटें हैं, तो लगभग 700 से आसपास सीटें होने वाली हैं, साढ़े सात सौ भी शायद हो सकती हैं, क्योंकि जो नई पार्लियामेंट बनाई गई उसमें एट एट एट, आठ सौ अट्ठासी सीटें बनाई गई हैं। तो 888 तो अगले 50-60 साल में जाकर के होंगी, लेकिन जो अभी डिलिमिटेशन होने वाला है 2026 तक लोकसभा और विधानसभा की सीटें फ्रीज की हुई हैं, उसके बाद सीटों की संख्या बढ़ने वाली है। अब यहाँ अपॉर्चुनिटी क्या है, जो राजनेता अभी उनको लग रहा है कि आ, उन्हें मौका नहीं मिल रहा, उन्हें लग रहा है कि मेरी सीट पर तो सांसद जी आकर बैठ गए हैं, अब वो उनका परिवार, उनके खानदान के लोग ही चल रहे हैं, हमें तो मौका नहीं मिल रहा, मेरे यहाँ तो विधायक है और तीन चार पीढ़ी से यही इसी के परिवार के लोग राजनीति कर रहे हैं, या ये व्यक्ति राजनेता बन गया, ये जनता में इसकी पकड़ अच्छी है, हम तो इसे हरा ही नहीं सकते। ऐसे सभी सीटों पर नए लोगों को मौका मिल सकता है। वैसे जो वर्तमान राजनेता हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, वो भी मूर्ख नहीं है, उन्होंने भी दिमाग लगा लिया है। उनको मालूम है कि सीटें डेढ़ गुना होने वाली हैं, यानी कि हर दो सीट पर एक सीट एक्स्ट्रा होने वाली है, तो वो अपने बेटे बेटी, अपने परिवार के लोगों के लिए, अपनी टीम के लोगों के लिए अभी से ही तैयारी कर रहे हैं। और जैसे ही डिलिमिटेशन होगा, 2026 का चुनाव तो शायद विधानसभा वाइज जिन जिन राज्यों में होने वाला है वो तो शायद पुराने डिलिमिटेशन से ही हो जाएगा, लेकिन 2026 के बाद जिन विधानसभाओं के चुनाव होने वाले हैं, पूरी पूरी संभावना है वहां सीटें बढ़ जाएंगी और वहां परिसीमन के बाद चुनाव होगा। और परिसीमन के बाद जो मैंने कहा कम से कम 50% सीटों का इजाफा होने वाला है। तो जिस भी राज्य में जितनी भी सीटें हैं उसमें 50% इंक्रीमेंट मान लीजिए। अगर यूपी की बात करें तो अभी 403 सीटें हैं, तो सोचिए वहां 600 के आसपास सीटें होने वाली हैं, तो 200 नए लोगों को मौका मिलेगा। चाहे भले हो सकता है सरकार 150 अभी एक्सटेंड करे, बाकी 50 को आगे अगले 10, 20, 30, 40 साल में एक्सटेंशन दे, लेकिन कम से कम कुछ नए लोगों को मौका मिल जाएगा। लेकिन क्या वो मौका आपको मिलेगा? क्या आप तैयार हैं उस मौके के लिए? आप में ऐसा क्या है कि पार्टी संगठन आपको टिकट दे? वो जो वर्तमान सांसद बैठा हुआ है, विधायक बैठा हुआ है, जो पदाधिकारी बैठे हुए हैं, जो इतने समय से पदाधिकारी बने हुए हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कभी हमें मौका मिले, उन्हें मौका ना मिलकर आपको मौका क्यों मिलेगा? आपको अपनी काबिलियत बढ़ानी पड़ेगी, अपने गुण डेवलप करने पड़ेंगे, क्षेत्र में अपनी पकड़ बनानी पड़ेगी। सबसे पहले तो ये जानना पड़ेगा कि आपके यहाँ पर डिलिमिटेशन होने के बाद कौन सी नई कॉन्स्टिट्यूंसी बनने वाली है। क्या पुरानी कॉन्स्टिट्यूंसियां मर्ज करके नई कॉन्स्टिट्यूंसी बनने वाली है या पुरानी एग्जिस्ट करेंगी, उनमें से कुछ पार्ट निकाल करके नई बनने वाली है, उसके बारे में जानना पड़ेगा। डिलिमिटेशन कमीशन को पढ़ना पड़ेगा, डिलिमिटेशन कमीशन को फॉलो करना पड़ेगा कि कब वो कमीशन बैठने वाला है, कैसे वो काम कर रहा है, उसके काम करने का तरीका क्या होता है, उसको जानना पड़ेगा। अगर आप खुद जान लेंगे ठीक है, नहीं तो हम जैसे लोग हैं वो आपको गाइड करते रहेंगे। मैं रेगुलरली वीडियो के माध्यम से गाइड कर ही रहा हूँ। आप अपने राज्य के बारे में जो जानना चाहें, अगर आपको जानकारी चाहिए हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फोन नंबर मिल जाएंगे, बात करिएगा, मैं आपको गाइड कर दूंगा। लेकिन ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और 50% सीटें बढ़ना, जब जब भी सीटें बढ़ी हैं, और देखिए ना, जब पिछला डिलिमिटेशन हुआ था से 35-40 साल पहले, तब अचानक नई ब्रीड आई थी राजनेताओं की। बहुत सारे हर राज्य में 10-20 नए राजनेता निकल कर आए थे, क्योंकि उनको तुरंत मौका मिल गया। वो कई युवा भी थे, कई ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, लेकिन ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी थी जो एससी रिजर्व थी। अब मान लीजिए आप जनरल सीट पर काम कर रहे हैं, ऐसी सीट पर काम कर रहे हैं और आप जनरल कैटेगरी से हैं। अब ऐसा तो नहीं है ना कि एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी पर सारे एससी होंगे, मेजोरिटी में होंगे, लेकिन जनरल भी हो सकते हैं। अब वो जनरल व्यक्ति वहां काम कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है, क्षेत्र में पकड़ भी है, सब कुछ है, लेकिन पार्टी उसे मौका नहीं दे सकती। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से वो सीट एससी रिजर्व है। अब वो रिजर्व सीट चेंज हो ही नहीं पाती है, कई बार 20 साल 30 साल लग जाते हैं सीट को चेंज होने में। अब कोई व्यक्ति काम कर रहा है और डिलिमिटेशन कमीशन बैठ जाता है। डिलिमिटेशन कमीशन क्या कहता है, आसपास की दो सीटों को या तीन सीटों को मर्ज करके चार सीटें बना दी गई हैं और एक नई सीट पैदा कर दी गई है। अब अगर वो नई सीट आपके कॉन्स्टिट्यूंसी में, आपके एरिया में आ रही है, तो आप वहां से तैयारी करना शुरू करिए। अगर आपके आसपास भी आ रही है और आपका एरिया, कुछ एरिया भी उसमें जा रहा है कॉन्स्टिट्यूंसी में जहां पर आपने काम किया हुआ है, तो आपको पकड़ बनाने में आसानी हो जाएगी। लेकिन वो जानना पड़ेगा और समझना पड़ेगा, डिलिमिटेशन कमीशन के प्रोसीजर को समझना पड़ेगा। ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जो मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, जो तैयारी कर रहे हैं। हाँ, बाजी कौन मारेगा ये मैंने पहले भी कहा, जो ऑलरेडी पॉलिटिक्स में है, जो भले ही एक्टिव पॉलिटिक्स में है, फ्रंटल पॉलिटिक्स कर रहे हैं, बैक एंड कर रहे हैं, उनको उनके परिवार को लाभ होने वाला है। नए लोगों को शायद उतना मौका ना मिल पाए, क्योंकि नए लोगों को तो पता भी नहीं है। बुरा मत मानिए, आप ऐसे ही बहुत सारे नए लोग हैं जिन्हें आइडिया नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूंसी में क्या किस तरह का चेंज होने वाला है। और कई जो सत्ता में बैठे लोग हैं राज्य में और केंद्र में, वो शायद डिलिमिटेशन भी अपने हिसाब से करेंगे, जिसमें जातिगत समीकरण, धार्मिक समीकरण, अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के समीकरण अपनी फेवर में देखे जाएंगे, या ऐसे कैंडिडेट को ही तैयार किया जाएगा जिस कैंडिडेट के फेवर में वो समीकरण आए, ताकि उस कैंडिडेट को लाभ हो जाए, उस पार्टी को लाभ हो जाए। उसमें आपको कैसे बेनिफिट मिल सकता है, आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं, उसकी तैयारी अभी से करिए। अभी 2024 चल रहा है, 24 लगभग समाप्त होने वाला है, दो साल का समय। अगर इन दो साल में आपने क्षेत्र में अच्छी पकड़ बना ली, अच्छी तरह से काम करा, पार्टी संगठन में अपनी पहचान बना ली, तो पार्टी आपको टिकट के लिए मना नहीं कर पाएगी, क्योंकि पार्टी की भी मजबूरी बन जाएगी। अगर उस कॉन्स्टिट्यूंसी में कोई व्यक्ति मजबूती के साथ काम कर रहा है और डिलिमिटेशन के बाद एक नई कॉन्स्टिट्यूंसी तैयार होती है, सबसे पहला हक उस व्यक्ति का होगा जो वहां काम कर रहा होगा। अपनी टीम बनाइए, लोगों को अपने साथ जोड़िए, पता करिए राजनीति में सफल होने के लिए कौन-कौन से रास्ते हैं, कौन-कौन सी टीमें चाहिए। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं लगातार राजनीति में हैं, 10, 15, 20 वर्ष से राजनीति कर रहे हैं, अभी तक अपनी टीम नहीं बना पाए। टीम बनाना तो छोड़ दीजिए, उन्हें यही नहीं पता कि कौन-कौन सी टीमें बनानी है, कौन सी टीम चुनाव के समय बनानी है, कौन सी टीमें पहले बनानी है, किस तरह से अपनी लहर बनानी है, मुद्दे के आधार पर काम कैसे करना होता है। अगर मुद्दे के आधार पर लहर नहीं बन पा रही है तो पार्टी या संगठन के आधार पर लहर कैसे बनाएंगे, अपने परिवार अपने नाम के आधार पर, अपने काम के आधार पर लहर कैसे बनाएंगे, सामने वाले की अगर लहर बनी हुई है उस लहर को कैसे तोड़ा जाएगा, या अपनी उस लहर के होते हुए भी अपनी पैठ कैसे बनाई जाएगी, वो सब सीखने के, जानने के विषय हैं।
जितना अपने ऊपर मेहनत करेंगे, जितना इन सब चीज़ों को जानेंगे, जितना जल्दी जान लेंगे, उतना फायदा हो जाएगा। उसमें मैं मदद कर सकता हूँ। कई लोग कहते हैं साहब आपकी ट्रेनिंग लेनी है, तो मैंने बताया था, अब तो हमारा यूट्यूब के साथ टाइप हो गया है। आप देखिए यहाँ सबसे अच्छा ज्वाइन बटन होगा ब्लैक या व्हाइट कलर का, उसको क्लिक करेंगे, अलग अलग ऑप्शन आ जाएंगे, वहाँ से ट्रेनिंग ले सकते हैं। डिलिमिटेशन कमीशन के बारे में जानना है, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में जानना है, अपने आप को तैयार करना है आने वाले इस अपॉर्चुनिटी के लिए कि ये अपॉर्चुनिटी वर्तमान सांसदों, विधायकों या उनके परिवारों को न जा करके आपको मिल जाए। अगर आपका ऑलरेडी परिवार राजनीति में है तो आपके परिवार तक ही कैसे सीमित रह जाए, उसके बारे में वन टू वन बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, मेरा फोन नंबर मिल जाएगा, दो चार पाँच मिनट बात करनी हो डायरेक्ट बात करिए, फ्री ऑफ कॉस्ट बात करिए। वैसे बेहतर ये रहेगा जब आप बात करेंगे तो मैं जज कर लूंगा कि आपका अभी क्या लेवल है और किस लेवल पर आपको तैयारी करनी है। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़ेगी तो वन टू वन काउंसलिंग में बुला लेंगे, ट्रेनिंग दे देंगे, अगर गाइडेंस की ज़रूरत होगी, रणनीति बनाने की ज़रूरत होगी, रणनीति बना देंगे, जैसे चाहेंगे आपको गाइड कर दूंगा। बस कोशिश यही है कि ये अपॉर्चुनिटी ज़्यादातर उन लोगों को मिले जो काबिल हैं, जो डिजर्विंग है, खासकर से युवा जो राजनीति में आना चाहते थे, अभी तक उन्हें मौका नहीं मिल रहा था, सांसद विधायक का पार्टियां टिकट नहीं दे रही थी, अब क्योंकि पार्टियों की मजबूरी बन जाएगी तो हो सकता है उसमें आपको मौका मिल जाए। उसमें अगर मेरी मदद की जरूरत हो तो मैं भी मदद करने के लिए तैयार हूं। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।